नमस्कार फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आज के इस वीडियो में। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे BYJU'S Bengal Inter-district T20 के मैच नंबर तेईस के बारे में, जो कि फ्रेंड्स खेला जाएगा MAW और GBM के बीच में। तो फ्रेंड्स, जब भी आप लोग ड्रीम इलेवन की टीम चुनते हो या फिर कोई भी फंतसी टीम चुनते हो तो आपको पता होना चाहिए कि उस दिन की प्लेइंग इलेवन क्या रहने वाली है और उस दिन का बैटिंग ऑर्डर क्या होने वाला है। फ्रेंड्स, जिन प्लेयर्स को आप अपनी टीम में चुन रहे हो उनकी रिसेंट परफॉर्मेंस कैसी है ये भी आपको पता होना चाहिए। साथ ही साथ आपको पता होना चाहिए कि कौन सा बॉलर कितने ओवर डालेगा, ये भी फ्रेंड्स आपको पता होना चाहिए। तो फ्रेंड्स, यही सारी बातें इस वीडियो के अंदर में डिस्कस करेंगे आप लोगों के साथ। वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि आपने अभी तक मेरे Telegram चैनल को ज्वाइन नहीं किया है तो Telegram चैनल को ज्वाइन कर लीजिएगा, क्योंकि फ्रेंड्स मैच के शुरू होने से दो से तीन घंटे पहले मैं वहाँ पर आपको जीएल की चार से पाँच टीमें और साथ ही साथ प्लेयर्स के रिसेंट परफॉर्मेंस को शेयर कर देता हूँ। वाइस के वाइस प्लेयर्स का रिसेंट परफॉर्मेंस वहाँ पे शेयर कर देता हूँ, तो Telegram को जरूर से ज्वाइन कर लीजिएगा। अब फ्रेंड्स बात करेंगे यहाँ पर जो है मैच के डेट एंड टाइम के बारे में। तो पाँच तारीख को ये मुकाबला खेला जाएगा आठ बज के पैंतालीस मिनट पर। Match Venue की बात करें तो सारे के सारे मुकाबले अभी तक जो है BYJU'S Bengal Inter-district T20 के Bengal Cricket Academy Academy Ground पर खेले गए हैं, जो कि फ्रेंड्स Kalyani West Bengal में है। अब Pitch Report की बात करें फ्रेंड्स, अभी तक के देखे गए सारे मुकाबलों के अनुसार मैं आपको बताऊं कि इस पिच पर फ्रेंड्स जो है run-making थोड़ी सी इजी नहीं है, यानी कि बॉलर्स को थोड़ा सा ज़्यादा फायदा मिलेगा, बैट्समैन को थोड़ा सा कम लेके चलना है, बॉलर्स को थोड़ा सा ज़्यादा लेके चलना है। हो सके तो कैप्टन वाइस कैप्टन के रूप में भी हम जो है बॉलर्स को या ऑलराउंडर को पिक कर सकते हैं। उसके बाद Weather Report के बारे में फ्रेंड्स बात करें तो यहाँ पर बारिश का कोई भी चांस नहीं होगा और आपको दोनों ही तरफ से अच्छा खासा मैच देखने को मिलेगा। अब फ्रेंड्स बात करेंगे दोनों ही टीमों के पॉसिबल इलेवन के बारे में और बैटिंग ऑर्डर के बारे में व बॉलिंग ऑर्डर के बारे में। सबसे पहले बात करेंगे मनभूम वॉरियर्स की पॉसिबल प्लेइंग इलेवन के बारे में, उसके बाद बात करेंगे इसकी बैटिंग ऑर्डर के बारे में और बॉलिंग ऑर्डर के बारे में। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आपको विकास कुमार दास, विकास कुमार दास, राणा अधिकारी, अर्नाब कुंदू, गौरव गुप्ता और अनिरुद्धा अधिकारी व फ्रेंड्स यहाँ पर आपको जो है संजय महतो, सौरभ डे, विष्णु भौरी, अशरफुल अंसारी, विक्रम घोरेन और राम प्रवेश प्रसाद, ये सारे प्लेयर्स आपको खेलते हुए दिखेंगे यहाँ पर मेलबर्न वॉरियर्स की, मैनभूम वॉरियर्स की तरफ से। उसके बाद फ्रेंड्स बात करें बैटिंग ऑर्डर के बारे में तो फ्रेंड्स यहाँ पर विकास कुमार दास, सॉरी राणा अधिकारी और गौरव गुप्ता। राणा अधिकारी और गौरव गुप्ता ये आपको ओपनिंग करते हुए दिखेंगे। वन डाउन की पोजीशन पर आपको खेलते हुए दिखेंगे विकास कुमार दास। विकास कुमार दास आपको वन डाउन की पोजीशन पर खेलते हुए दिखेंगे। उसके बाद थर्ड डाउन की पोजीशन पर फ्रेंड्स आपको खेलते हुए दिखेंगे अर्नाव कुंदू। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपको संजय महतो खेलते हुए दिखेंगे, सौरभ डे और अनिरुद्धा अधिकारी, ये सारे बैट्समैन आपको खेलते हुए दिखेंगे। उसके बाद फ्रेंड्स विष्णु भौरी, यहीं तक आपको जो है बैटिंग करते हुए दिखेंगे। बाकी ये बॉलर्स हैं। अब बॉलिंग के बारे में फ्रेंड्स यहाँ पे बात करें तो बॉलिंग के बारे में पहले बात कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पर जो है आपको राणा अधिकारी के तीन से चार ओवर देखने को मिलेंगे, राणा अधिकारी के। उसके बाद विक्रम घोरेन के चार ओवर और अशरफुल अंसारी के चार ओवर, सौरभ डे के चार ओवर व फ्रेंड्स विष्णु भौरी के चार ओवर, इनके चार चार ओवर आपको देखने को मिलेंगे। उसके बाद राम प्रवेश प्रसाद की बात करें तो इनके भी दो से तीन ओवर आपको इस मैच के बीच में देखने को मिलेंगे। फ्रेंड्स साथ ही साथ बात करें तो यहाँ पर संजीव महतो की भी एक से दो ओवर आपको इस मैच में देखने को मिल सकते हैं। उसके बाद फ्रेंड्स बात करेंगे GBM के पॉसिबल प्लेइंग इलेवन के बारे में, बैटिंग ऑर्डर के बारे में और बॉलिंग ऑर्डर के बारे में। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आपको मोहम्मद निजामुद्दीन, मोहम्मद फिरोज हुसैन, नजीबुल एस एस के, राजदीप चौधरी, मनस रॉय चौधरी और यहाँ पर फ्रेंड्स मृत्युंजय मंडल और अनंता प्रमाणिक, झंटू सेहल, वरुण कुमार महतो, सूरज शाह और वंकुल दास, ये सारे प्लेयर्स आपको खेलते हुए दिखेंगे GBM की तरफ से। अब फ्रेंड्स बात करेंगे GBM के बैटिंग ऑर्डर के बारे में। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आपको जो है मनस रॉय चौधरी और नजीबुल एसके ये ओपनिंग करते हुए दिखेंगे। उसके बाद राजदीप चौधरी आपको वन डाउन की पोजीशन पर खेलते हुए दिखेंगे। उसके बाद मोहम्मद निजामुद्दीन और मोहम्मद फिरोज खेलते हुए दिखेंगे। उसके बाद फ्रेंड्स बात करें तो मृत्युंजय मंडल, अनंता प्रमाणिक और जंटू सेहल, ये सारे बैट्समैन आपको खेलते हुए दिखेंगे। अब बात करें बॉलिंग ऑर्डर के बारे में तो फ्रेंड्स यहाँ पर आपको वंकुल दास के चार ओवर देखने को मिलेंगे और जंटू सेहल के चार ओवर व मोहम्मद फिरोज हुसैन दो से तीन ओवर मोहम्मद फिरोज हुसैन को देखने को मिलेंगे। उसके बाद मृत्युंजय मंडल के चार ओवर देखने को मिलेंगे और सूरज शाह अगर खेलते हैं सूरज शाह तो इनके भी आपको दो से तीन ओवर सूरज शाह के और वरुण कुमार महतो के फ्रेंड्स आपको एक से दो ओवर वरुण कुमार महतो के इस मैच में देखने को मिलेंगे। तो फ्रेंड्स मैंने आपको जो है GBM के सारे ही बॉलर्स की बैटिंग और बॉलिंग के बारे में बता दिया है। उसके बाद बात करेंगे दोनों ही टीमों के की प्लेयर्स के बारे में। जो फ्रेंड्स आपको अगर चाहे आप ड्रीम इलेवन की ग्रैंड लीग खेल रहे हो, चाहे आप जो है स्मॉल लीग खेल रहे हो या आप हेड टू हेड खेल रहे हो, तो आपको इन प्लेयर्स को नहीं छोड़ना है अपनी टीम से। अब फ्रेंड्स बात करें यहाँ पर MAW के की प्लेयर्स के बारे में तो अर्नाब कुंदू, अनिरुद्धा अधिकारी, सौरभ डे, विष्णु भौरी, गौरव गुप्ता और राणा अधिकारी, ये सारे प्लेयर्स आपको जो है ज़रूर से पिक करने हैं MAW की तरफ से। इनमें से एक आधी प्लेयर्स को आप जो है मिस करना चाहें तो कर सकते हो, बाकी आपको इन प्लेयर्स को नहीं छोड़ना है। अब GBM की तरफ से बात करें फ्रेंड्स, तो GBM की तरफ से राजदीप चौधरी, नजीबुल एस के, वरुण कुमार महतो, मोहम्मद फिरोज हुसैन, मृत्युंजय मंडल और वंकुल दास, ये सारे प्लेयर्स को आपको पिक करना है GBM की तरफ से। अब फ्रेंड्स बात करेंगे बेस्ट कैप्टन और वाइस कैप्टन चॉइस के बारे में, जो कि फ्रेंड्स ग्रैंड लीग और स्मॉल लीग और हेड टू हेड तीनों के लिए मैंने यहाँ पर दिखाया है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आप जो है अनुराग कुंदू, अनुराग अर्नाब कुंदू, नजीबुल एस के, सौरभ डे, विष्णु भौरी और मोहम्मद फिरोज हुसैन, इनमें से किसी को भी आप अपना कैप्टन वाइस कैप्टन पिक कर सकते हो। बाकी फ्रेंड्स लास्ट में मैं आपको एक टीम देने वाला हूं जिसमें मैं आपको बताऊंगा कि मैंने किसको कैप्टन वाइस कैप्टन पिक किया है और क्यों किया है। चलिए बात करते हैं उस टीम के बारे में। तो फ्रेंड्स फिलहाल के लिए हमने आपको एक टीम चुन के दी है जिसमें विकेट कीपर के रूप में हमने मनस रॉय चौधरी को पिक किया है। लास्ट के हुए मैचों में इन्होंने काफ़ी अच्छा खासा प्रदर्शन किया है। उसके बाद फ्रेंड्स बात करेंगे बैटिंग के बारे में, तो बैटिंग में फ्रेंड्स हमने जो है राणा अधिकारी को पिक किया है, जो फ्रेंड्स इनको अपनी टीम का हमने वाइस कैप्टन भी पिक किया है। फ्रेंड्स अपनी टीम की तरफ से ऊपर बल्लेबाजी करने उतरते हैं और चार के चार ओवर भी राणा अधिकारी आपको कराते हुए दिखते हैं मैच के बीच में। अब फ्रेंड्स उसके बाद एस महतो को मैंने पिक किया है, बैटर है, परंतु एस महतो भी आपको एक से दो ओवर आपको डालते हुए दिखते हैं। उसमें अगर इनको विकेट मिल जाता है तो बेस्ट चॉइस रहेंगे। उसके बाद मोहम्मद निजामुद्दीन को अपनी टीम में एक बैटर के तौर पे पिक किया है। अब फ्रेंड्स बात करेंगे ऑलराउंडर्स के बारे में। चार ऑलराउंडर्स को लेने की हमें अनुमति होती है ड्रीम इलेवन में और चारों के चारों ऑलराउंडर्स को हमने पिक कर लिया है। उसके बाद वी भौरी को हमने पिक किया है, एस डे को हमने पिक किया है और मोहम्मद फिरोज हुसैन व एम मंडल को हमने पिक किया है। मोहम्मद फिरोज हुसैन को अपनी टीम का कैप्टन बनाया है। वन डाउन की पोजीशन पर अपनी टीम की तरफ से खेलते हैं और चार के चार ओवर कराते हैं। इसमें फ्रेंड्स इनको चार ओवर कराए और उसमें इनको एक से दो विकेट मिल गए, तो फ्रेंड्स जो है कैप्टन की एक बेस्ट चॉइस रहेंगे आपके लिए। उसके बाद फ्रेंड्स बात करें बॉलर्स के बारे में, चार बॉलर्स को पिक किया है, आर प्रसाद, ए अंसारी और वी दास। लास्ट के हुए मैचों में इन्होंने बेहतरीन प्रदर्शन किया है। और फ्रेंड्स बात करें चार के चार ओवर कराते हैं आर प्रसाद और चार ओवर अपनी टीम की तरफ से कराते हैं ए अंसारी व वंकुल दास भी अपनी टीम की तरफ से चार ओवर कराते हैं। तो उन प्लेयर्स को हमने पिक किया है जो चार चार ओवर कराते हैं और फ्रेंड्स लास्ट के मैचों में भी अच्छा खासा प्रदर्शन किया है। अगर आप प्लेयर्स का रिसेंट परफॉर्मेंस जानना चाहते हैं सारे के सारे, तो आप Telegram को ज्वाइन कर लीजिएगा। वहाँ पे मैच के शुरू होने से मैं एक दो से तीन घंटे पहले वहाँ पे मैं सारे ही प्लेयर्स का रिसेंट परफॉर्मेंस शेयर कर देता हूँ और साथ ही साथ आपको चार से पाँच टीमें, चार से पाँच टीमें जीएल की, जो कि friends grand league, small league और हेड टू हेड तीनों के लिए होती हैं, वहाँ पे शेयर कर देता हूँ। और लास्ट का जो है परफॉर्मेंस हमारा आप लोग देख सकते हो, काफ़ी अच्छा है। तो दोस्तों इसी के साथ हम चाहते हैं आपसे अनुमति। जय हिंद, जय भारत।